नमस्कार, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सुरेंद्रनाथ कॉलेज का एडमिशन फॉर्म कैसे फिलअप किया जाता है। यदि आप लोग सुरेंद्रनाथ कॉलेज का एडमिशन फॉर्म फिलअप करना चाहते हो तो आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताऊंगा कि सुरेंद्रनाथ कॉलेज का एडमिशन फॉर्म कैसे फिलअप किया जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ देखिए थ्री डॉट्स दिया हुआ है, यहाँ आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए डेस्कटॉप साइट लिखा हुआ है, यहाँ आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सर्च बार में आप लोग सर्च कीजिएगा सुरेंद्रनाथ सुरेंद्रनाथ कॉलेज, ठीक है, ये आप लोगों को सर्च करना होगा। सर्च करने के बाद यहाँ देखिए एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद यहाँ देखिए फर्स्ट में लिखा हुआ है सुरेंद्रनाथ कॉलेज, तो यहाँ आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए सुरेंद्रनाथ कॉलेज का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ देखिए लिखा हुआ है click here for online admission, तो यहाँ आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए एक नया पेज ओपन हो जाएगा, तो आप लोग को यहाँ थोड़ा नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ देखिए लिखा हुआ है अप्लाई नाउ 2020 और 21, ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए फिर से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा, तो यहाँ आप लोगों को थोड़ा नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ देखिए लिखा हुआ है न्यू एप्लीकेंट, फिर इसके बाद लिखा हुआ है आप लोग जिस कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ आप लोगों को सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे एडमिशन फॉर बीकॉम ऑनर्स के यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ देखिए फिर से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ देखिए क्या क्या आप लोग को फिलअप करना है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है एडमिशन फॉर बीकॉम ऑनर्स, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए बोला गया है please choose your honours subject, तो यहाँ देखिए क्लिक करता हूँ सिलेक्ट में। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए ऑप्शन दिया है अकाउंटिंग एंड फाइनेंस ऑनर्स, तो यहाँ मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन में बोला गया है please choose your ten plus two board, तो यहाँ देखिए सिलेक्ट का ऑप्शन है, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोगों ने जिस बोर्ड से पास आउट किया है वो आप लोगों के यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे W B C H S C board से पास आउट हुआ हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए please choose your ten plus two stream, तो आप लोगों ने कौन से स्ट्रीम से पास आउट किया है वो आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे कॉमर्स सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद अगला स्टेप में बोला गया है please choose your category caste. तो आप लोग कौन से कास्ट से बिलोंग करते हो यहाँ आप लोगों को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ देखिए मैंने जनरल सिलेक्ट किया है, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए अगला ऑप्शन बोला गया है please choose your state of domicile. आप लोग कौन से स्टेट का हो ये आप लोगों को मेंशन करना है। तो मैं यहाँ पे वेस्ट बंगाल सिलेक्ट करता हूँ। अगर आप लोग अदर स्टेट से हो तो यहाँ पे अदर स्टेट सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद लास्ट ऑप्शन में बोला गया है आर you physical challenge. अगर आप लोगों का है तो यहाँ पे यस कीजिएगा, अगर नहीं है तो नो कीजिएगा। मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ देखिए क्लिक करना है गो टू नेक्स्ट स्टेप, ठीक है। यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक फिर से न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ देखिए हम लोगों ने जो जो इंफॉर्मेशन फिलअप किया है यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है mention aggregate best four subject. आप लोगों का बेस्ट फोर में टोटल कितने परसेंटेज आए हैं यहाँ आप लोगों को मेंशन करना है। तो यहाँ पे मैं 89 कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद बोला गया नेक्स्ट स्टेप में प्लीज़ एंटर सब्जेक्ट मार्क्स, आपका अकाउंट्स में कितना मार्क्स परसेंटेज मार्क्स आया है यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे 90 कर रहा हूँ। ये करने के बाद फिलअप करने के बाद यहाँ देखिए बोला गया है type of language subject studied at ten plus two level other than English. आप लोगों का इंग्लिश के अलावा कौन सा सब्जेक्ट था यहाँ आप लोगों को फिलअप करना है। तो मैं यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट करता हूँ, हिंदी आप लोग यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। तो देखिए मैंने लिख लिया। उसके बाद देखिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ देखिए लिखा हुआ है गो टू नेक्स्ट स्टेप, यहाँ आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए एक फिर से न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ तो आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन, तो यहाँ आप लोगों को क्लिक करना है गो टू नेक्स्ट स्टेप, यहाँ आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए सुरेंद्रनाथ कॉलेज का एडमिशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो यहाँ चलिए हम लोग यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं कि कैसे फिलअप किया जाता है। तो यहाँ देखिए स्टार्टिंग में बोला गया first number name in full, आप लोगों को जो नेम है वो पूरा कैपिटल लेटर में लिखना है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे नेम लिख लीजिएगा। उसके बाद बोला गया है डेट ऑफ बर्थ, आप लोग का डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो पहले में आप लोग को डे भरना है, सेकेंड में मंथ और थर्ड में ईयर, ठीक है। उसके बाद थर्ड नंबर बोला गया है जेंडर, आप लोग कौन सा जेंडर है, मेल या फीमेल, ये आप लोग यहाँ पे मेंशन कीजिएगा। फोर्थ नंबर में बोला गया है मैरिटियल स्टेटस, तो यहाँ पे आप लोग अनमेरिड कीजिएगा। उसके बाद बोला गया फिफ्थ नंबर में नेशनलिटी, तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इंडियन करना है। उसके बाद सिक्स नंबर में बोला गया है रिलीजियस, आप लोग का रिलीजियस क्या है तो हम लोग जो भी है यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे हिंदुइज्म सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ देखिए सेवन नंबर बोला गया कैटेगरी, ये हम लोगों ने ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ था। उसके बाद बोला गया स्टेट ऑफ डोमिसाइल, तो ये भी हम लोगों ने ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ था।
नाइन नंबर में बोला गया फिजिकल चैलेंज, ये भी हम लोगों ने ऑलरेडी फिलअप किया हुआ है। उसके बाद यहाँ बोला गया ब्लड ग्रुप, आप लोग का ब्लड ग्रुप क्या है यहाँ से आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा। मैं यहाँ पे ओ पॉजिटिव सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद बोला गया है इलेवन नंबर में ईयर ऑफ पासिंग, आप लोगों ने कौन से ईयर से पास आउट किया है यहाँ आप लोगों को मेंशन करना है। मैं यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी मेंशन करता हूँ। उसके बाद बोला गया है मदर टंग, आप लोगों का मदर टंग क्या है यहाँ पे आप लोगों को फिलअप करना है। उसके बाद बोला गया विलिंग टू ज्वाइन, अगर आप लोग एनसीसी में ज्वाइन होना चाहते हैं या एनएसएस में तो यहाँ आप लोगों को फिलअप करना है। मैं यहाँ पे एनसीसी सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद बोला गया वेदर बीपीएल, आप लोगों का बीपीएल कार्ड है तो यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके यहाँ पे यस कर देना है। उसके बाद बोला गया है माइनॉरिटी ग्रुप, अगर आप लोग का माइनॉरिटी ग्रुप है तो यहाँ पे सिलेक्ट में क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे यस कर दीजिएगा, अगर नहीं है तो नो कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है do you have C U registration number, तो यहाँ पे आप लोग नो कीजिएगा क्योंकि हम लोग यहाँ पे न्यू एप्लीकेंट है तो हम लोग का सी यू का रजिस्ट्रेशन नहीं है। तो उसके बाद सेवेंटीन नंबर में बोला गया है फर्स्ट जनरेशन लाइनर, तो यहाँ आप लोग क्लिक कीजिएगा, अगर आप लोग का है तो यस कीजिएगा, अगर नहीं है तो नो कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है आधार नंबर, यहाँ पे आप लोगों को अपना आधार नंबर फिलअप करना होगा। उसके बाद नाइनटीन नंबर में बोला गया है do you want to apply in sports quota, आप लोग स्पोर्ट्स कोटा में अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे यस कीजिएगा। यस करने के बाद आप लोग यहाँ बोला गया है आप लोग कौन से लेवल में फिलअप करना चाहते हो। यहाँ तो देखिए डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्टेट लेवल और नेशनल लेवल, आप लोगों को जो पसंद है वो आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है इलेक्टिव सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, ठीक है, तो यहाँ क्लिक कीजिएगा तो यहाँ देखिए ऑप्शन दे रहा है G R P two and G R P three, तो यहाँ आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए बोला गया है ability enhancement compulsory course A E C C, तो यहाँ आप लोग कौन सा कंपलसरी सब्जेक्ट लेना चाहते हैं यहाँ आप लोग को सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे थर्ड नंबर हिंदी सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ देखिए बोला गया है I confirm that I have passed in the above subject related subject chosen, तो यहाँ बोला गया है जो सब्जेक्ट आप लोगों ने चूज किया है वो सब्जेक्ट में आप लोग पास है तभी आप लोग सिलेक्ट कीजिए। तो उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को टिक कर देना है। टिक कर देने के बाद ट्वेंटी नंबर बोला गया है do you want to get admitted in add on course, अगर आप लोग दूसरे कोर्स में ऐड होना चाहते हैं तो यहाँ पे यस कीजिएगा, अदरवाइज नो कीजिएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में बोला गया है पेरेंट्स गार्जियन डिटेल, ठीक है। यहाँ देखिए ट्वेंटी वन नंबर में बोला गया है फादर्स नेम, आप लोग अपना फादर का नेम यहाँ फिलअप कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है फादर्स एकेडमिक क्वालिफिकेशन, आप लोगों के फादर का क्वालिफिकेशन क्या है यहाँ पे आप लोग फिलअप कीजिएगा। उसके बाद ट्वेंटी थ्री में बोला गया है फादर्स ऑक्यूपेशन, आपके फादर क्या करते हैं यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा, जो, जो भी करते हैं यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद बोला गया है मदर्स नेम, आप लोगों का मदर का नेम क्या है यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद मदर्स एकेडमिक क्वालिफिकेशन, मदर का क्वालिफिकेशन क्या है यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है मदर्स ऑक्यूपेशन, आपके मदर का ऑक्यूपेशन क्या है यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा। अगर हाउस वाइफ है तो हाउस वाइफ कीजिएगा, अगर कोई दूसरा है कुछ कीजिएगा। उसके बाद बोला गया ट्वेंटी सेवन में गार्जियंस डिटेल, अगर आप लोग फा, फादर एज गार्जियन रखना चाहते हैं या मदर एज गार्जियन रखना चाहते हैं। अगर फादर रखना चाहते हैं तो यहाँ फादर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद बोला गया गार्जियन नेम, आप लोग अपने अपने फादर का किया है तो यहाँ पिता का नेम लिखिएगा फादर का। उसके बाद रिलेशनशिप हो गया है। उसके बाद बोला गया है गार्जियन ऑक्यूपेशन, ठीक है, यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है नेक्स्ट में है twenty eight nearest railway station, आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है यहाँ पे आप लोग फिलअप कीजिएगा। उसके बाद ट्वेंटी नाइन में बोला गया है नंबर ऑफ फैमिली मेम्बर, आप लोगों के फैमिली में कितने मेंबर हैं यहाँ पे आप लोग फिलअप कीजिएगा। उसके बाद बोला गया थर्टी नंबर में एनुअल फैमिली इनकम, आप लोगों का फैमिली इनकम कितना है वो आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है कम्युनिकेशन डिटेल, तो यहाँ देखिए थर्टी वन में बोला गया एड्रेस, आप लोगों का परमानेंट एड्रेस क्या है यहाँ पे आप लोग को फिलअप करना है। उसके बाद बोला गया है पीओ, पीओ मतलब पोस्ट ऑफिस आप लोगों को क्या है यहाँ पे आप लोगों को फिलअप करना है। उसके बाद बोला गया है पीएस, आप लोगों का पुलिस स्टेशन क्या है नियरेस्ट, ये आप लोगों को फिलअप करना है। उसके बाद बोला गया है सिटी विलेज, तो आप लोग अपना सिटी यहाँ पे फिलअप कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है डिस्ट्रिक्ट, आप लोगों का डिस्ट्रिक्ट क्या है यहाँ पे आप लोग फिलअप कीजिएगा। उसके बाद लोकेशन बोला गया, आप लोग अपना लोकेशन यहाँ पे फिलअप कीजिएगा। उसके बाद बोला गया स्टेट, आप लोग अपना यहाँ पे स्टेट सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद है कंट्री, आप लोग अपना कंट्री यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा, तो कंट्री इंडिया है तो यहाँ पे इंडिया सिलेक्ट करना है। उसके बाद बोला गया पिन कोड, आप लोग जहाँ रहते हैं वहाँ का पिन कोड क्या है यहाँ आप लोगों को सिलेक्ट करना है। उसके बाद बोला गया है कॉन्टैक्ट एसडीडी कोड, अगर आप लोग का एसडीडी कोड है तो यहाँ पे फिलअप कीजिएगा, उसके बाद नहीं तो आप लोग फ़ोन नंबर यहाँ पे फिलअप कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद बोला गया है लोकल एड्रेस, तो यहाँ पे आप लोग टिक कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ बोला गया है communication address same as permanent address, ठीक है। टिक कर देने के बाद ये आपको फिलअप नहीं करना होगा। उसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए बोला गया है एप्लीकेशन कॉन्टैक्ट डिटेल, तो यहाँ पे आप लोग अपना मोबाइल नंबर फिलअप कीजिएगा। उसके बाद ईमेल एड्रेस फिलअप कीजिएगा। ये ईमेल एड्रेस आप लोग अपना जो पर्सनल है वही फिलअप कीजिएगा, क्योंकि आप जब मेरिट लिस्ट डिक्लेयर होगा तो आप लोग के ईमेल में आप लोग का मैसेज आएगा, ठीक है। इसीलिए सोच समझ के ईमेल एड्रेस यहाँ फिलअप कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है रिजल्ट ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, तो यहाँ पे बोला गया है नेम, तो यहाँ पे आप लोग अपना नेम फिलअप कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है result as declared by you your board, तो यहाँ पे आप लोग पास है तो यहाँ पे पास में क्लिक कीजिएगा। उसके बाद बोला गया है रोल नंबर और ईयर, आप लोगों का एडमिट कार्ड में जो रोल और नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे आप लोगों को फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ देखिए बोर्ड, ये हम लोगों ने ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ था। उसके बाद बोला गया इंस्टीट्यूशन नेम, इंस्टीट्यूशन नेम, आप लोगों का स्कूल का नेम क्या था ये आप यहाँ पे आप लोगों को फिलअप करना है। उसके बाद बोला गया इंस्टीट्यूशन एड्रेस, आप लोगों का स्कूल का जो एड्रेस था वो यहाँ पे आप लोगों को फिलअप करना है। उसके बाद बोला गया है medium of instruction at ten plus two level, आप लोग, आप लोगों ने ट्वेल्व में कौन सा मीडियम से पास आउट किया है यहाँ पे आप लोगों को फिलअप करना है। यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा। अगर आप लोगों ने बंगाली, इंग्लिश, हिंदी पास आउट किया है तो यहाँ पे फिलअप कीजिएगा। मैं यहाँ पे हिंदी कर रहा हूँ। उसके बाद देखिए बोला गया whether passed ten plus two और higher education for from non formal education system approved by district council of India और यूजीसी। तो यहाँ सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पे यस कर दीजिएगा। उसके बाद बोला गया है marksheet, note please enter subject name in full and in and in correct spelling, use the auto suggestion. ठीक है, मतलब यहाँ बोला गया है, नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए आप लोगों का पूरा मार्कशीट का जैसे है दिया हुआ था वैसे ही आप लोगों का यहाँ पे अपना सब्जेक्ट वाइज पूरा मार्क्स और टोटल मार्क्स कितना है, थ्योरी में प्रैक्टिकल कितना है, यहाँ आप लोगों को फिलअप करना है। ठीक है, फिलअप करने के बाद नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए बोला गया है आपका एडिशनल सब्जेक्ट कौन सा है, E V S, E E D और या ई एस। ठीक है, यहाँ पे फिलअप कीजिएगा और मार्क्स लिख दीजिएगा। उसके बाद बोला गया aggregate of top four subject, आपका टॉप फोर में कितना सब परसेंटेज है यहाँ पे आप लोगों को फिलअप करना है। उसके बाद इफेक्टिव एग्रीगेट और उसके बाद मेरिट मार्क, उसके बाद यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ देखिए बोला गया है document to be produced at the time of admission, मतलब आप लोग जब एडमिशन हो जाएगा उसके बाद आप लोग जब कॉलेज जाइएगा तो ये सब डॉक्यूमेंट आप लोगों को लेकर जाना होगा। ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा, जब आप लोग फॉर्म फिलअप कीजिएगा तो ये आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ये सब फिलअप करने के बाद यहाँ देखिए डिक्लेरेशन यहाँ पे टिक करना है। टिक करने के बाद ये डिक्लेरेशन दिया हुआ है, ये आप लोग अच्छा से रीड कर लीजिएगा। ठीक है, ये सब करने के बाद नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है सबमिट एप्लीकेशन। सबमिट एप्लीकेशन में क्लिक करने से पहले आप लोग पूरा फॉर्म को अच्छे से चेक कर लीजिएगा कि यहाँ कुछ गलती तो नहीं हुआ है। सब चेक करने के बाद आप लोग सबमिट एप्लीकेशन में क्लिक कीजिएगा। सबमिट एप्लीकेशन में क्लिक करने के बाद आप लोगों का एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। उस पेज में आप लोगों को सभी डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके अपलोड करना होगा। सभी डॉक्यूमेंट स्कैन करके अपलोड करने के बाद आप लोगों के सामने एक पेमेंट का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप लोग पेमेंट कीजिएगा। पेमेंट करने के बाद आप लोगों का सुरेंद्रनाथ कॉलेज का जो एडमिशन फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो यही था सुरेंद्रनाथ कॉलेज का एडमिशन फॉर्म फिलअप करने का प्रोसेस। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बता दिया है कि सुरेंद्रनाथ कॉलेज का एडमिशन फॉर्म कैसे फिलअप किया जाता है। अभी भी आपको कुछ पूछना है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं या आप लोग मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके वहाँ मैसेज कर सकते हैं। मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा। और ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो लोग भी सुरेंद्रनाथ कॉलेज का फॉर्म फिलअप कर सके। मिलते हैं हमारे वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।